Hello everyone, welcome to my channel spicy aroma Sudha Ki Rasoi. Winters में बहुत सारे साग आने शुरू हो जाते हैं, उसमें से आज मैं bathua ka saag की recipe शेयर करने जा रही हूँ, जिसमें आलू, मटर, टमाटर के साथ मैंने मिक्स करके बनाया है, जो बहुत ही डिलीशियस और हेल्दी वे में बनता है। बथुआ ले लिया है मैंने, एक गुच्छी बथुआ को लिया है। बथुआ के पत्ते पत्ते तोड़ लिए हैं और बिल्कुल पतली वाली स्टेम्स ले ली है और तीन पानी मैंने इसे वॉश कर लिया है, पानी को झड़क लिया है। एक बड़े साइज़ का प्याज बारीक काट लिया है, दो मीडियम साइज़ के आलू काट लिए हैं, मटर ले लिया है एक कप और टमाटर एक बड़े साइज़ का छिलका उतारे काट लिया है, हरी मिर्च काट के रख ली है। साग की recipe है तो लहसुन बहुत सारा जाता है तो अच्छा लगता है। दो टेबल स्पून भर के आप बारीक कटा लहसुन ले सकते हैं। जीरा का तड़का मारेंगे तो हाफ़ टी स्पून जीरा ले लेंगे, रेड चिल्ली पाउडर, हल्दी पाउडर और गरम मसाला ले लेंगे। थोड़ी सी हींग जाएगी और नमक जाएगा और इसे बनाएंगे सरसों के तेल में। अब मैंने बथुआ को अच्छे से बिल्कुल बारीक काट लिया है, तो आप चाकू के थ्रू बारीक बारीक पत्तों को काट के रख लेंगे। सारी तैयारी हो चुकी है, चलते हैं बनाने के प्रोसेस पे। एक कढ़ाई रख लें, कोई भी कढ़ाई थोड़ी सी गर्म हो। यहाँ पे दो टेबल स्पून ऑयल डालेंगे सरसों का। सरसों का तेल जैसे ही स्मोकी हो, जीरा डाल दिया है और यहाँ पे लहसुन डाल देंगे। जीरा थोड़ा सा पक जाए उसके बाद लहसुन डालेंगे और लहसुन को भी हल्का सा कलर चेंज होने तक पका लेंगे। और यहाँ पे वन फोर्थ टी स्पून मैंने हींग पाउडर डाला है, तो बिल्कुल डालें और डाइजेशन अच्छा रहेगा। और थोड़ी सी कटी हुई मोटी मोटी मैंने हरी मिर्च डाल दी है और बारीक कटा हुआ प्याज डाल दिया है। प्याज को भी हल्का सा सॉफ्ट होने तक या उसकी जो किनारियाँ हैं हल्की सी कलर से कलर पकड़ ले, लाइट ब्राउन, उस पॉइंट तक भुनेंगे। और यहाँ पे मैंने आलू डाल दिया है। आलू को मीडियम हाई फ्लेम पे चलाते हुए दो मिनट मैंने भुना है। इसके बाद यहाँ पे मटर ऐड कर देंगे। मटर जो फ्रेश होते हैं थोड़े कुक होने में टाइम लगते हैं, तो थोड़ा सा इसे पाँच से छः मिनट के लिए आलू और मटर को अच्छे से भून लेंगे, ढकेंगे नहीं। मैंने यहाँ पे इसे भुना है। थोड़ी सी हल्की हल्दी डाली है, हल्दी को मिक्स करेंगे, बिल्कुल हल्की सी हल्दी डालेंगे। और इसके बाद टमाटर डाल दिया है। टमाटर का मैंने इसमें छिलका निकाल दिया है, क्योंकि छिलका साग में पक जाने के बाद अगर अलग से दिखाई देता है तो अच्छा नहीं लगता है। तो टमाटर का छिलका छील के निकाल दें और उसके जो पल्प हैं वो डालें, तो ये जब सॉफ्ट होकर गल के इसमें मिक्स होगा तो अच्छा लगेगा। तो अभी मैंने सॉल्ट डाल दिया है, तो सॉल्ट टेस्ट के हिसाब से डालेंगे और थोड़ी सी रेड चिल्ली पाउडर डाली है। तो कितना spicy आप खाते हैं उस हिसाब से ग्रीन चिल्ली और रेड चिल्ली पाउडर एडजस्ट करेंगे। तो सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है। थोड़ी सी भुनाई हो गई थी आलू और मटर की। और इसके बाद मैंने यहाँ पे बारीक कटा हुआ बथुआ डाल दिया है। अब बथुआ के मॉइस्चर से जो आलू और मटर थोड़े पके नहीं हैं तो ढक के धीमी आंच पर पकाएंगे। तो जो टमाटर में मॉइस्चर है, जो बथुआ में मॉइस्चर है, उसके थ्रू धीमी आंच पर सारा साग, मटर, आलू अच्छे से पक जाएंगे। तो सात से आठ मिनट धीमी आंच पर पकाया है बीच बीच में चलाते रहना है ताकि नीचे तले पे लगे नहीं सब्ज़ी। और आलू को दबा के दिखा रही हूँ, आलू सॉफ्ट हो चुकी है, मटर पक चुके हैं। तो लास्ट में जब दो मिनट और पकाना हो तो गरम मसाला ऐड किया है और गरम मसाला ऐड करने के बाद चलाते हुए मैंने इसे दो मिनट और पका लिया है। बस यहाँ पे हमारी बथुआ वाली मटर आलू के साथ winter's special saag recipe तैयार है। बहुत टेस्टी बनती है, बनाकर ज़रूर देखिएगा। पूरी पराठा या फिर रोटी फुल्के के साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं। चाहे आप ब्रेकफास्ट में बनाएं, टिफ़िन के लिए बनाएं, लंच में बनाएं, डिनर में भी बना सकते हैं। आज की वीडियो और रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। ऐसी बहुत सारी आगे नई वीडियो में नई रेसिपीज़ को पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलती हूँ ऐसे ही किसी नई रेसिपीज़ के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care of yourself. Bye.